नमस्कार शिक्षार्थियों, नैदानिक एवं उपचारात्मक पोषण की व्याख्यान श्रृंखला में आपका स्वागत है। इस व्याख्यान में हम वृद्धावस्था में आहार एवं पोषण के दूसरे भाग के बारे में बात करेंगे। पूर्व व्याख्यान में हमने वृद्धावस्था में शारीरिक परिवर्तनों के बारे में और कुछ प्रमुख रोग जो वृद्धावस्था में हो जाते हैं उनके बारे में बात करी। इस व्याख्यान में हम उनकी पोषण आवश्यकताओं के बारे में बात करेंगे, कौन कौन से पोषक तत्वों में की ज़रूरत वृद्ध व्यक्तियों को मूल रूप से होती है और किस प्रकार वृद्ध व्यक्तियों का आहार नियोजन किया जाना चाहिए। वृद्धावस्था में पोषक तत्वों की मांग बदल जाती है। इसमें चूँकि कई शारीरिक, मानसिक तथा हार्मोन संबंधी परिवर्तन होते हैं और शारीरिक क्रियाशीलता बहुत कम हो जाती है, इसलिए ऊर्जा की मांग नॉर्मली 20 से 30 प्रतिशत तक कम हो जाती है। परंतु अन्य पोषक तत्व जैसे प्रोटीन, लौह लवण, कैल्शियम या अन्य विटामिनों की मांग बढ़ जाती है। आईसीएमआर द्वारा पोषक तत्वों की दैनिक प्रस्तावित मात्रा को निर्धारित करने के लिए वृद्धावस्था को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। इस तालिका में आप देख रहे हैं कि पुरुष और महिलाओं की आवश्यकताएँ अलग-अलग हैं और उसमें भी सिक्सटी से सिक्सटी नाइन वर्ष और सेवेंटी से अधिक वर्ष की पोषक आवश्यकताओं में डिफरेंस है, जो हम इस तालिका में देख सकते हैं। बात करेंगे पोषक तत्वों की, जैसे कैलोरी। चूँकि वृद्धावस्था में शरीर की कोशिकाओं, तंतुओं, ऊतकों में क्षति बहुत अधिक होती है और निर्माण कार्य नहीं के बराबर होता है, इसलिए कैलोरी की जो रिक्वायरमेंट है वो कम हो जाती है। जैसे इससे पूर्व के व्याख्यान में हमने बात करी कि बेसल मेटाबॉलिक रेट यानी कि आधारीय चयापचय दर कम हो जाती है और शारीरिक क्रियाशीलता में भी काफ़ी कमी हो जाती है, इसलिए वृद्ध व्यक्ति को ऊर्जा की आवश्यकता कम होती है। इसलिए वृद्धावस्था में साधारण परिश्रम करने वाले प्रौढ़ व्यक्तियों की कैलोरी की मांग की तुलना में 20 से 30 प्रतिशत कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अगर आहार में कैलोरी की अमाउंट बढ़ाते हैं तो इससे उनके वज़न बढ़ने का खतरा होता है, जो इस आयु में व्यक्ति के लिए बहुत नुकसानदायक होता है, क्योंकि मोटापा भी कई अपक्षयी रोगों को जन्म देता है, जैसे मधुमेह, हृदय रोग आदि। प्रोटीन की रिक्वायरमेंट इस अवस्था में अधिक होती है, क्योंकि वृद्धावस्था में शरीर के तंतुओं में टूट फूट की क्रिया अधिक होती है, इसलिए इसकी मरम्मत हेतु आहार में प्रोटीन का होना अत्यंत आवश्यक है। परंतु जैसे हमने इससे पूर्व के व्याख्यान में बात करी कि वृद्धावस्था में पाचन तंत्र में कई सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं, उनमें कई विकार उत्पन्न हो सकते हैं, तो जो एनिमल प्रोटीन्स हैं जैसे मांस आदि, उनको पचाने में वृद्ध व्यक्तियों को मुश्किल हो सक हो सकती है, इसलिए उनको अच्छे प्राणिज स्रोत देने चाहिए प्रोटीन के, जैसे दालें, सोयाबीन आदि। क्योंकि इस आयु में व्यक्ति अधिक भोजन नहीं ग्रहण कर पाता, इसलिए दूध एक ऐसा आहार है जिसे आसानी से लिया जा सकता है। तो कोशिश करें कि वृद्ध व्यक्तियों के आहार में दूध का जो अमाउंट हो वो बढ़ाएँ या दूध या दुग्ध उत्पाद को, उत्पादों को ज़्यादा मात्रा में रखें क्योंकि इसके सेवन से प्रोटीन तो मिलेगा ही वृद्ध व्यक्तियों को, साथ ही कैल्शियम, फास्फोरस, विटामिन ए और डी की भी पूर्ति हो जाएगी। वसा का उपयोग वृद्धावस्था में बहुत कम किया जाना चाहिए क्योंकि अधिक वसा से मोटापा बढ़ता है, क्योंकि वसा में कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती हैं और इस जो अवस्था होती है ओल्ड एज, इसमें वैसे ही ऊर्जा की आवश्यकता कम हो जाती है, इसलिए वसा का प्रयोग बहुत कम किया जाना चाहिए। और अगर ज़्यादा वसा लेते हैं तो उससे कई सारी बीमारियाँ हो सकती हैं, मोटापा हो सकता है और उसके साथ मधुमेह, उच्च रक्तचाप आदि हो सकते हैं। अधिक वसा के सेवन से अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है जो शरीर में वसीय ऊतकों के रूप में जमा होकर वज़न बढ़ा देती है। वृद्धावस्था में पाचन तंत्र कमज़ोर हो जाता है, इसलिए वसायुक्त भोजन देर से भी पचता है, जिससे बदहज़मी हो सकती है। वृद्ध व्यक्तियों को गैस, उल्टी, खट्टी डकारें इसकी परेशानी हो सकती है। कैल्शियम, चूँकि वृद्धावस्था में आमाशय से जो गैस्ट्रिक जूस है उसका सिक्रीशन बहुत कम होता है, इसलिए जैसे हमने पहले ही बताया कि आयरन और कैल्शियम का अवशोषण कम होता है और यह पोषक तत्व तो बिना एब्जॉर्ब हुए ही शरीर से बाहर निकल जाते हैं, तो इसलिए हड्डियाँ इसमें बहुत कमज़ोर हो जाती हैं और अस्थि विकृति रोग यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। इसलिए वृद्ध व्यक्तियों के आहार में पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम होना आवश्यक है। इसके लिए दूध और दूध के जो प्रोडक्ट्स हैं वो देने चाहिए, जैसे दही, छाछ, पनीर। इसके अलावा हरी पत्तेदार सब्जियां में कैल्शियम बहुत अच्छा होता है, वो भी दे सकते हैं। इसलिए इनको अवश्य आहार में शामिल करना चाहिए वृद्ध व्यक्तियों के। लौह लवण का अवशोषण प्रभावित होता है और शरीर में लौह लवण की कमी हो जाती है, इससे अनीमिया हो सकता है वृद्ध व्यक्तियों में। इसलिए आहार में लौह लवण युक्त भोज्य पदार्थों को अवश्य शामिल किया जाना चाहिए। विटामिन ए, जैसे पूर्व के व्याख्यान में हमने बात करी कि वृद्धावस्था में आंखों की रोशनी कम हो जाती है, जिसकी वजह से वृद्ध व्यक्तियों को धुंधला दिखाई देता है, उनको मोतियाबिंद जैसी समस्याएं हो सकती हैं। इसलिए इस अवस्था में स्वस्थ आंखों और स्वस्थ त्वचा के लिए आहार में पर्याप्त मात्रा में विटामिन ए लेना आवश्यक है। इसके लिए आहार में हरी पत्तेदार सब्जियां, पीले फल, दूध, अंडा, मक्खन आदि शामिल किया जाना चाहिए। विटामिन बी समूह की बात करें तो वृद्धावस्था में नाड़ी संस्थान बहुत कमज़ोर हो जाता है। इस कारण वृद्ध व्यक्तियों में सूंघने की, देखने की, सुनने की और स्वाद में काफ़ी बदलाव देखे जाते हैं और उनको साथ ही भूलने की बीमारी हो जाती है। इसलिए इन सभी समस्याओं से बचने के लिए आहार में पर्याप्त मात्रा में विटामिन बी होना चाहिए। विटामिन सी की बात करें तो मसूड़े और दांतों के स्वास्थ्य के लिए, त्वचा के स्वास्थ्य के लिए और शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए आहार में विटामिन सी का होना बहुत आवश्यक है। वृद्धों की रोग रोधक क्षमता में कमी आ जाती है इस अवस्था में, इसलिए उनके डाइट में विटामिन सी के खाद्य पदार्थ होने चाहिए। और चूँकि इस अवस्था में अगर रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाए तो वृद्ध व्यक्ति सर्दी, ज़ुकाम, बुखार और संक्रमण आदि से बहुत जल्दी ग्रस्त हो जाते हैं, जिसके कारण उनका पोषक तत्वों का अवशोषण नहीं हो पाता और पोषक तत्व और पोषण जो स्तर होता है वो और अधिक गिर जाता है। इसलिए इन बीमारियों से बचाव के लिए आहार में विटामिन सी होना चाहिए। इसके लिए आहार में नींबू, संतरा, अमरूद, आंवला ये सब खट्टे फलों का समावेश होना चाहिए। Vitamin B vitamin D vitamin D आहार में पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए क्योंकि यह कैल्शियम और फास्फोरस के अवशोषण के लिए आवश्यक है। इसके लिए सूर्य की प्रातःकालीन किरणें विटामिन डी का अच्छा स्रोत हैं। तो सुबह की धूप सेकनी चाहिए वृद्ध लोगों को, पर यदि किसी कारणवश वृद्ध व्यक्ति चलने में असमर्थ है तो आहार के माध्यम से पर्याप्त विटामिन डी दिया जाना चाहिए। जल इस अवस्था में बहुत आवश्यक है क्योंकि शरीर की विभिन्न क्रियाओं के समुचित संपादन के लिए इसकी ज़रूरत होती है, इसलिए जल को पर्याप्त मात्रा में लेना चाहिए। इसके लिए पानी के अलावा दूध, फलों का रस, सब्जियों का सूप, शिकंजी ये सब ले सकते हैं। आहारीय रेशा आहारीय रेशा बहुत आवश्यक है वृद्धावस्था में क्योंकि आंतों की पेशियाँ कमज़ोर होने की वजह से प्रायः वृद्धों को कब्ज़ की शिकायत रहती है। इस स्थिति से बचने के लिए उनके आहार में रेशा पर्याप्त मात्रा में शामिल करना चाहिए। कब्ज़ के अलावा अन्य बीमारियाँ जैसे मोटापा, मधुमेह और हृदय संबंधित रोग आदि से बचाव में भी रेशा अच्छा होता है। इसके लिए आहार में फल, हरी पत्तेदार सब्जियाँ, भिंडी, पत्ता गोभी, मूली, गाजर, चुकंदर, खीरा, ककड़ी, तोरई आदि दे सकते हैं क्योंकि इनमें रेशा पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध रहता है। वृद्ध व्यक्तियों की जो आंतें होती हैं उनकी श्लेष्मिक झिल्लियाँ, कठोर छिलके वाली सब्जियाँ, आटे का चोकर, ये सब जो सॉल इनसॉल्युबल फाइबर है, जो ठोस रेशा होता है, उसको नहीं पचा पाती, इसलिए वो नहीं देना चाहिए या उसको देने से बचना चाहिए। किस प्रकार वृद्ध व्यक्तियों के आहार में संशोधन किया जा सकता है? वृद्धावस्था में शारीरिक और मानसिक विकास थम जाता है, शारीरिक क्रियाएँ धीमी पड़ जाती हैं। बुढ़ापे में कम मात्रा में किंतु पौष्टिकता से परिपूर्ण भोजन धीमी शारीरिक क्रियाओं को निष्पादित करने में सहायक होता है। इसलिए कुछ बातें हैं जो ध्यान में रखनी चाहिए, जैसे वृद्धों का भोजन आसानी से चबाने योग्य होना चाहिए, जिससे वह अच्छी तरह चबाकर खा सकें, और भोजन सुपाच्य होना चाहिए, जिससे कि उनको खाना खाने के पश्चात अपच की शिकायत ना हो, बदहज़मी की शिकायत ना हो। इसके लिए ज़रूरी है कि उनका भोजन तला भुना और अधिक मिर्च मसालेदार ना हो। आहार नियोजन करते समय उन, उस आहार के कैलोरी मूल्य पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। आहार नियोजन इस प्रकार का होना चाहिए कि वृद्ध व्यक्ति को उतनी ही ऊर्जा मिले, उतनी ही कैलोरीज मिले जितनी कि उसको आवश्यकता हो। इसके लिए तले हुए भोज्य पदार्थ या ज़्यादा तेल के बने हुए भोज्य पदार्थ कम लेने चाहिए। आहार में मिठाई, गुड़, शक्कर इसके सेवन में कमी करना चाहिए, जिससे कि अननेसेसरी कैलोरीज ना आए शरीर में और शरीर का भार ना बढ़े। और परंतु यह भी ध्यान रखना चाहिए कि उस भोजन से बाकी पौष्टिक तत्वों की पूर्ति हो।
वृद्धों में कब्ज़ की शिकायत ना हो, इसके लिए रेशेदार भोज्य पदार्थों जैसे नरम सब्जियों और फलों का प्रयोग किया जाना चाहिए। जैसे पहले ही बताया हमने कि रेशा रक्त में शर्करा के स्तर स्तर को बनाए रखने और कोलेस्ट्रॉल को भी नियंत्रित रखने में सहायक होता है। इसके लिए तरल तथा अर्धठोस भोज्य पदार्थ जैसे सूप, फलों का रस, दलिया, खिचड़ी आदि को आहार में शामिल करना चाहिए। वृद्धावस्था में अस्थि विकृति व रक्ताल्पता होने की भी संभावना होती है, अर्थात ऑस्टियोपोरोसिस और अनीमिया। इसके लिए आहार में पर्याप्त मात्रा में दूध, दूध से बने व्यंजन, यकृत यदि मांसाहारी हैं और हरी पत्तेदार सब्जियाँ ये होनी चाहिए। प्रोटीन की पूर्ति हो तो आहार में पर्याप्त मात्रा में दूध, मछली, अंडा, दालों का समावेश होनी चाहिए। विटामिन सी की पूर्ति हेतु आहार में नींबू, संतरा, अमरूद, आंवला और अन्य खट्टे फलों को सम्मिलित करना चाहिए। प्रोटीन की पूर्ति हेतु आहार में यदि हम मांस और अंडा सम्मिलित कर रहे हैं तो हमें पहले उस वृद्ध की पाचन शक्ति के बारे में पता होना चाहिए। यदि उसको ज़्यादा हैवी चीज़ें यानी कि हैवी हैवी चीज़ से कहने का मतलब है यदि उसको एनिमल प्रोटीन्स यानी कि मांस, अंडा वगैरह पचाने में तकलीफ़ हो तो ये इन चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए और अच्छे जो प्राणी सोर्स हैं सोयाबीन वगैरह वो देना चाहिए। रुचि का अवश्य ध्यान रखना चाहिए वृद्धों की आहार नियोजन करते समय, जिससे कि वह प्रसन्नतापूर्वक अपने भोजन का आनंद लें। उनके आहार में विविधता लानी चाहिए, बदल बदल कर उनको व्यंजन देने चाहिए। वृद्धों में प्रायः कई प्रकार के विटामिनों की कमी हो जाती है, इसलिए सुनिश्चित करना चाहिए कि उनके भोजन में सभी प्रकार के आवश्यक विटामिन हो। और यदि किसी कारणवश वृद्ध के भोजन में सभी प्रकार के विटामिनों की समुचित मात्रा ना हो तो उन्हें मल्टीविटामिन टैबलेट दी दी जा सकती है। और यदि वृद्ध व्यक्ति पूरा आहार एक समय में नहीं ले पाता तो उसके आहार को छोटे छोटे अंतराल पर तोड़ कर दिया जाना चाहिए, यानी कि कम कम समय में छोटा छोटा आहार दिया जाना चाहिए, जिससे कि उसकी पौष्टिक तत्वों की पूर्ति उचित रूप से हो सके। तो शिक्षार्थियों, आपने जाना कि वृद्ध व्यक्तियों का आहार नियोजन किस प्रकार किया जा सकता है और किस प्रकार वृद्धावस्था में वृद्धों की पौष्टिक तत्वों की आवश्यकता बदल जाती है और उसके अनुरूप हम किस प्रकार उनका आहार नियोजन कर सकते हैं। धन्यवाद।